चलिए दोस्तों, patwari की जो रिपोर्ट है वो सौंप दी गई है। अब इसमें क्या होने वाला है, इसका अंतिम फैसला मुख्यमंत्री के हाथ में है। अभी जो अपने पास बातचीत आई है, रिपोर्ट आई है, उसके अपन बात करते हैं। patwari भर्ती में धांधली पर क्लीन चिट, ऐसी हेडिंग डाली है। और जस्टिस वर्मा ने सौंपी रिपोर्ट, 8600 चयनित उम्मीदवारों को भर्ती मिल सकती है हरी झंडी। ठीक है, अभी देखिए ये जो लिखा हुआ है ये सिर्फ और सिर्फ एक वैसे ही लुभावने तरीके से लिख दिया गया है। ये बात कितनी सत्य है कितनी नहीं है, ये बात तो रिपोर्ट के बाद ही पता लगेगी। कारण यह है क्योंकि अभी सत्यासी तेरह पे रिपोर्ट आना बाकी है। मध्य प्रदेश में पिछले आठ महीने से अटकी patwari भर्ती पर नियुक्ति का रास्ता जल्दी साफ हो सकता है। इस परीक्षा में गड़बड़ी के ऐसे सबूत जांच आयोग को नहीं मिले जिसके आधार पर पूरी परीक्षा निरस्त की जाए। जस्टिस राजेंद्र वर्मा ने जांच के बाद सरकार को रिपोर्ट सौंप दी, यानी कि रिपोर्ट जो है वो सरकार के पास चली गई है। आगे क्या लिखा हुआ है, सूत्रों का कहना है जांच रिपोर्ट में कहा गया है कि सिर्फ एक सेंटर में अप्रत्याशित परिणाम के आधार पर पूरी भर्ती प्रक्रिया पर संदेह करना ठीक नहीं। अब गेंद सरकार के पाले में है कि जांच रिपोर्ट के आधार पर फैसला ले, यानी कि अंतिम फैसला जो है वो सरकार के पास ही है, मुख्यमंत्री जी के पास ही है कि वो क्या करना चाहते हैं। या तो परीक्षा रद्द कर सकते हैं, नियुक्ति कर सकते हैं, कुछ स्टूडेंट को रोक करके बाकी लोगों को नियुक्ति दे सकते हैं, या फिर एनआरआई सेंटर के स्टूडेंट पे कुछ कार्रवाई कर सकते हैं। और सत्यासी तेरह का जो फार्मूला चल रहा है इस पे रिजल्ट दे सकते हैं, रिवाइज रिजल्ट दे सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। अभी किसी को नहीं पता क्या कर सकते हैं, क्या करना चाहिए उन्हें, वो सब वही जानते हैं। ठीक है, तो ऐसा मानना है कि मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के 26 जनवरी को अट्ठाईस हजार भर्ती वाले बयान के आधार पर अनुमान लगाया जा रहा है कि सरकार चयनित उम्मीदवारों को निराश नहीं करेगी। संभवतः लोकसभा चुनाव से पहले भर्ती की प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, उसके पहले जो है वो कर सकते हैं। आगे लिखा हुआ है कि दैनिक भास्कर ने जब जस्टिस राजेंद्र शर्मा संपर्क किया तो उन्होंने कमेंट करने से इनकार कर दिया, यानी कि वो जानते हैं बहुत अच्छे से कि भर्ती का क्या होने वाला है, इसलिए उन्होंने बात करने से मना कर दिया है। सामान्य प्रशासन विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव विनोद कुमार ने बताया कि जस्टिस वर्मा ने मुख्य सचिव बीरा राणा को रिपोर्ट सौंप दी है। रिपोर्ट में क्या है अभी कुछ भी कहना मुश्किल नहीं भाई, अभी कुछ भी नहीं कह सकते रिपोर्ट में क्या लिखा हुआ, पॉजिटिव है नेगेटिव है या क्या है। क्यों? क्योंकि अंतिम फैसला जो है वो कौन लेगी, सरकार लेगी, सरकार के हाथ में ही है। सरकार चाहे तो किसी को बदनाम कर सकती है और रिपोर्ट अपने हिसाब से दे सकती है, सरकार चाहे तो कुछ भी कर सकती है ना। जो होना है वो सरकार के ऊपर ही पूरा पूरा है। इसमें कर्मचारी चयन बोर्ड की भूमिका नहीं है, यानी व्यापम का इसमें कोई भी काम नहीं बचा है, कोई भी काम नहीं बचा है इसमें। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज यही प्रमुख बातें थी। अब एक बात और निकल के आ रही है कि क्या रिजल्ट जो है वो सत्तासी तेरह पे आएगा। दूसरी बात ये आ रही है कि क्या रिजल्ट सत्तासी तेरह पे आने के बाद कुछ स्टूडेंट बाहर हो जाएंगे ओबीसी वाले। क्या ये रिपोर्ट जो है वो फरवरी के पहले वीक में जो है विधानसभा में पारित हो जाएगी? बहुत सारे सवाल निकल के आ रहे हैं, समय के साथ इनके जवाब मिल जाएंगे। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय श्री राम।